क्या आपको पता है रेस्टोंट में जो आप पटेटो बॉल खाते हो उसके भीतर क्या डाला जाता है सबसे पहले बॉल में दो उबला हुआ आलू डालेंगे और उबले हुआ आलू को अच्छी तरह से मैश कर लेंगे अब हम आलू में स्वादनुसा नमक डालेंगे काले मिर्च डालेंगे और इयनो डालेंगे और चार चम्मत चावल का आटा डाल कर अच्छे से मिलाएंगे और इसका एक डो बना लेंगे अब हम थोड़ा सा डो लेंगे इस तरह से फ्लाट करेंगे और इसके भीतर डालेंगे पनीर अब हम बॉल को अच्छी तरह से सील कर लेंगे देखे बॉल अच्छी तरह से सील होना चाहिए अब हम बॉल को गर्मा गरम तेल में 5 मिनिट के लिए मेडियम फ्लेम में फ्राइ करेंगे देखे हमारा पटेटो बॉल तयार है अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना